आज का प्रेजना पाते शुब का हो वरण यानि थिंक पॉजेटिव, डू पॉजेटिव, बी पॉजेटिव, हर काम में पॉजेटिव बनो तो शुब का वरण हो जाएगा जैसे थिंक पॉजेटिव अगर आप विदायक सोचते हैं तो आप दुख में से सुख निकालने की कला जानते हैं क्योंकि दुख जो आता है वो हमारे करमों के अधीन है पूर जनम में हमने कुकरत किये और पुन्य का संचे किया तो वो हमारे जो कौजन बोड़ी जो हमने कौजेश डालेते इस जनम में तर्वे करम रूप में हमको कष्ट मिलता है दुख मिलता है तो ऐसे समय के अंदर जो है हमें सोचना चीए तो मेरा ही किया हुआ है इसमें क इसी का दोश नहीं कोई दोशी नहीं है खुद के निजदोस दशन से जगत निर्दोस सारी दुनिया को निर्दोस समझो और निमित समझो और उसके बाद के अंदर उसके उसके शुद आत्म सुरूप में समझो तो क्या होगा कि हम अ करता बने रहेंगे ऐसा करने से शुब विदायक होने चाहिए, चाहिए सुख हो दुख हो, और डू पॉजेटिव, हमें जो है विदायक सोचने के साथ साथ विदायक करना चाहिए, करने का अर्थ यह है कि अगर हम कहीं पर एक बाहरा सफलता मिल गई, चिंता नहीं करने ही, दूसरी बाहर सफलता मिलेगी, गो ओन पॉजेटिव कार्थ होता है, अगर व्यक्ति जो है पॉजेटिव थिंकिंग करता है और पॉजेटिव कारी करता है तो निस्चित तोर से पॉजेटिव बनता है, अच्छा व्यक्ति बनता है, सज्जन व्यक्ति बनता है, वो निर्मान कर सकता है, और ऐसा व्यक्ति पूज बंदनिय इस्तुत्य बन जाता है इसलिए हमेशा शुब का वरण करना जाएगी